ऐसे में 21 साल की जो मायावती जी है वो सोचती है, समझती है और मान्यवर कांशीराम साहब के और बाबा साहब की इस मिशन मूवमेंट को अपना तन मन और धन पूरी तरीके से समर्पित होने के लिए तैयार हो जाती है। आप सोचिए 21 वर्ष की उम्र में 1977 के बाद की ये बात है, कैसी मानसिकता रही होगी इस देश के अंदर में। आज वर्तमान परिस्थिति में महिलाओं की स्थिति किस प्रकार असुरक्षा में बनी हुई है, 1977 की परिस्थिति कैसी होगी, ऐसे समय के अंदर में भी बहन मायावती जी ने निर्णय लिया और कांशीराम साहब के साथ में इस मिशन मूवमेंट में लग जाती है। साथियों जय भीम, मैं हूं Parag Mahendra, आप देख रहे हैं द थिंग. आपको बता दें कि तारीख आज की है 15 जनवरी और एक ऐसी ऐतिहासिक तारीख जिस तारीख पर देश के अंदर में तमाम समतावादी विचारधारा रखने वाले लोग, इस देश के अंदर में फुले शाह बाबा साहब को मानने वाले लोग, और इतना ही नहीं तो समता, स्वतंत्रता, बंधुता को प्रस्थापित करने के लिए जो विचार करने वाले लोग हैं वो आज के इस 15 जनवरी को जन कल्याणकारी दिवस मनाते हैं। आखिर इसके पीछे का कुछ उद्देश्य क्या है? आपको बता दें कि बहुजन समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन मायावती जी, इनका जन्म दिवस आज है और सड़सठवें जन्म दिवस को पूरा भारत मना रहा है और उनको लगातार बधाइयां दे रहा है, उनकी दीर्घायु की कामना कर रहा है। आज बात करेंगे ऐसी ही शख्सियत के बारे में जिनका जन्म दिवस है। बहुजन समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष तक बनने का सफर किस प्रकार रहा, कैसे इनके राजनीति का पूरा सफर रहा, कैसे इनकी शुरुआत हुई, इन सारे बातचीत को, सारे मुद्दों को लेकर आपसे रूबरू होंगे, बातचीत करेंगे, बताएंगे कि किस प्रकार 21 साल की उम्र के अंदर में बहन मायावती जी से का जो सफर होता है वो राष्ट्रीय अध्यक्ष तक पहुंचता है और किस प्रकार वो इस पूरे भारत के अंदर में और खास तौर पर उत्तर प्रदेश के अंदर में वो चार-चार बार सत्ता में आते हैं। शुरुआत होती है 1977 से। 1977 की घटना है जब इन इमरजेंसी का काल खत्म होकर जब इस देश के अंदर में जनता दल की सरकार आ जाती है, मोरारजी देसाई ये देश के प्रधानमंत्री होती है, होते हैं और राजनारायण जो है उस देश के स्वास्थ्य मंत्री होते हैं। ऐसे में एक कॉन्स्टिट्यूशन क्लब में दिल्ली के अंदर में एक सभा होती है जिस देश के अंदर में जो दलित है, पिछड़े आदिवासी, इन तमाम लोगों के समस्याओं को लेकर वहां पर चर्चा होती है और इस चर्चा के अंदर में स्वास्थ्य मंत्री राजनारायण बड़े तेजी से, बहुत तेज तर्रारी से बार-बार अपने भाषण के अंदर में हरिजन शब्द का उपयोग करते हैं। लेकिन इस हरिजन शब्द का आपत्ति सभी लोगों को होती है, लेकिन बोलकर कोई दिखाता नहीं। लेकिन जब नंबर आता है बहन मायावती जी इनका, जब नंबर आता है मायावती जी इनका, उसके बाद में अपने भाषण के माध्यम से वो सीधा प्रहार करते हैं राजनारायण पर और किस प्रकार उनको अपने भाषण के माध्यम से जवाब देती है कि वो हरिजन नहीं है तो इस देश के अंदर में वो बहुजन समाज के वो लोग हैं, इस देश के अंदर में वो अपना वजूद रखने वाले लोग वो लोग हैं जो इस देश के मूल निवासी है और अपने भाषण के माध्यम से वो चर्चा में आ जाते हैं। इतनी हद तक कि उनकी चर्चा बढ़ जाती है, उनका नाम उस पूरे सभा के अंदर में चर्चित हो जा हो जाता है और उनके भाषण से तमाम वो लोग जिनको हरिजन के शब्द से आपत्ति थी वो लोग मायावती जी इनके भाषण से खुश हो जाते हैं। उसके बाद में जब खबर पहुंचती है कांशीराम साहब के पास में, मान्यवर कांशीराम साहब के पास में जब खबर पहुंचती है तब उनको पता चलता है कि मायावती नाम की कोई लड़की है जिन्होंने स्वास्थ्य मंत्री राजनारायण को अपने भाषण के माध्यम से उनको तीखा प्रहार करते हुए अपना जवाब दिया है। इसके बाद में मान्यवर कांशीराम साहब पहुंच जाते हैं बहन मायावती जी इनके पास में और उसके बाद में वो कहते हैं कि आप जो कलेक्टर बनने की तैयारी कर रहे हैं, आप इस देश के अंदर में जो आईएएस बनना चाहते हैं, आने वाले भविष्य के अंदर में जिस प्रकार मैं इस देश के अंदर में बहुजन समाज को जागृत करने का काम कर रहा हूँ, इसके साथ साथ मैं इस देश के अंदर में जिस प्रकार बहुजनों की विचारधारा को, फुले शाह बाबा साहब की विचारधारा को जन जन तक पहुंचाने का काम कर रहा हूँ, बाबा साहब के विचारधारा को सफल बनाने चा, बनाना चाहता हूँ, आप भी इस मिशन में जुड़ जाइए। ऐसे में 21 साल की जो मायावती जी है वो सोचती है, समझती है और मान्यवर कांशीराम साहब के और बाबा साहब की इस मिशन मूवमेंट को अपना तन मन और धन पूरी तरीके से समर्पित होने के लिए तैयार हो जाती है। आप सोचिए 21 वर्ष की उम्र में 1977 के बाद की ये बात है, कैसी मानसिकता रही होगी इस देश के अंदर में। आज वर्तमान परिस्थिति में महिलाओं की स्थिति किस प्रकार असुरक्षा में बनी हुई है, 1977 की परिस्थिति कैसी होगी, ऐसे समय के अंदर में भी बहन मायावती जी ने निर्णय लिया और कांशीराम साहब के साथ में इस मिशन मूवमेंट में लग जाती है। उसके बाद में जो कारवां शुरू हो जाता है, उसके बाद में बामसेफ के साथ में जिस प्रकार मान्यवर कांशीराम साहब ने 4200 किलोमीटर चलकर इस देश के अंदर में फुले शाह बाबा साहब की विचारधारा का प्रचार प्रसार करने का काम किया है और पूरा भारत का भ्रमण किया है, कन्याकुमारी से लेकर तो कश्मीर तक, कश्मीर से लेकर तो कन्याकुमारी तक। इसी प्रकार बहन मायावती जी इन्होंने भी साइकिल कर साइकिल का सफर करते हुए इस पवित्र विचारधारा को, फुले शाह बाबा साहब की इस विचारधारा को प्रचार प्रसार करने के लिए काम किया है। आगे चलकर जब जब आगे चलकर साइकिल से जो सफ़र शुरू होता है, ये जो दिल में जज्बा लेकर जो सफ़र शुरू होता है, महापुरुषों का आंदोलन, सकारात्मक इस आंदोलन का जो सफ़र शुरू हो जाता है, इसके बाद में सफ़र आगे बढ़कर इस हद तक के पहुंच जाता है कि लखनऊ के अंदर में जो कांग्रेस बड़े एक बड़े पैमाने के अंदर में काम कर रही थी, एक बहुत बड़े तबके के साथ में काम कर रही थी, इसके बाद में फुले शाह बाबा साहब की विचारधारा आगे बढ़ने के बाद में महापुरुषों की विचारधारा इस हद तक के वहाँ पर बढ़ जाती है, बामसेफ का काम इस हद तक के बढ़ जाता है, डी एस फोर का काम इस हद तक के बढ़ता है, जिसके बाद में वहाँ पर उत्तर प्रदेश के अंदर में हमारी सरकार बनना शुरू हो जाती है। जिस प्रकार धीरे धीरे कर कर एक बार, दो बार, तीन बार नहीं तो चार चार बार उत्तर प्रदेश के अंदर में फुले शाह बाबा साहब को मानने वाले लोगों की सरकार बन जाती है। और ऐसे में जो लखनऊ के अंदर में जो खास तौर पर राजधानी है और पूरे उत्तर प्रदेश के जब बात करेंगे तो उत्तर प्रदेश की जो पूरी तस्वीर वहाँ पर बहन मायावती जी इस देश के अंदर में जो लखनऊ के अंदर में तमाम राजधानी का जो परिसर है, उसके साथ साथ में पूरा उत्तर प्रदेश है, इसकी तस्वीर बदल देती है। क्योंकि इस देश के अंदर में जो लोगों को बहुत ही हजारों हजारों सालों से शिक्षा का अधिकार नहीं दिया गया, धन संचय करने का अधिकार नहीं दिया न, नहीं दिया गया, इस देश के अंदर में उनको आज़ादी से अपनी बात रखने का अधिकार नहीं दिया गया, शस्त्र रखने का अधिकार नहीं दिया नहीं दिया गया, इतना ही नहीं तो राजा बनने का भी अधिकार नहीं दिया गया। ऐसे लोगों को इस देश के अंदर बहुजन समाज को जब हक अधिकार मिला, जब उनको राजनीतिक चेतना आई, जब उन्होंने इस देश के अंदर में राज्य सत्ता अपने हाथ में ली, तब अपनी विरासत को उजागर करने का, अपने विरासत को पुनर्जीवित करने का काम किया गया। और ये सारी चीज़ें हमको उत्तर प्रदेश के अंदर में हम जब जाएंगे तो वहाँ पर जो अंबेडकर पार्क है, मान्यवर कांशीराम साहब के नाम से, तमाम बहुजन महापुरुषों के नाम से जो जिले बनाए गए, इसी के साथ साथ तमाम महापुरुषों के नाम से वहाँ पर स्कूलों को खोले गया और कॉलेजों को खोला गया, गौतम बुद्ध यूनिवर्सिटीज साढ़े पाँच सौ एकड़ के अंदर बनाया गया। ये तमाम जो बड़ी बड़ी चीज़ें की गई, जो विशाल जो भव्य रूप जो दिया गया, जहाँ पर हम छोटी छोटी चीज़ों के अंदर में मानसिकता के अंदर में बहुजन समाज है कि हम मंदिर, चावड़ी, बाबा साहब का पुतला दे दीजिए, बुद्ध की मूर्ति दे दीजिए, इतनी छोटी छोटी चीज़ों के अंदर में अपनी मानसिकता को संकुचित कर देते हैं। लेकिन उत्तर प्रदेश के अंदर में जब बहुजन समाज पार्टी की सरकार आ जाती है, ऐसे में बहन मायावती जी ने अपने सरकार के अंदर में अपने बहुजन महापुरुषों को जब मान सम्मान दिया है, आप जब उत्तर प्रदेश में जरूर जाएंगे तो आप देखेंगे किस प्रकार हमारे बहुजन महापुरुषों की वहाँ पर आपको मूर्तियां देखने को मिलेगी, किस प्रकार हमारी विरासत को पुनर्जीवित किया गया है। आप अगर जाकर देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि हमारे पुरखे कितने महान थे, किस प्रकार हमारी विरासत थी, हमने विरासत का, हमारे विरासत को किस प्रकार संरक्षण देना चाहिए। ये तमाम चीज़ें तब हो पाई है जब इस देश के अंदर बहुजनों का राज आया और ये बहुजनों का राज संभव हो पाया है बहन मायावती जी इनके संघर्षों के माध्यम से, मान्यवर कांशीराम साहब इनके संघर्षों के माध्यम से, उन्होंने अपनी ज़िंदगी इस, इस मिशन मूवमेंट को लगा दी, इस आंदोलन को लगा दिया। बहन मायावती जी ने शादी नहीं की, किसी भी प्रकार का धन संचय नहीं किया, किसी भी प्रकार का उन्होंने लोभ नहीं रखा अपने जीवन से। उनका मानना यह है कि इस देश के अंदर में जो बहुजन समाज है यही मेरा परिवार है और वो किसी भी प्रकार का जो अपने सांसारिक जीवन में न जाते हुए उन्होंने पूरी अपनी जो ज़िंदगी है वो इस देश के अंदर है बहुजन समाज के नाम पर कुर्बान कर दी है। और इसी के चलते आज सड़सठवां जन्म दिवस उनका पूरा भारत मना रहा है और इसी जयंती के उपलक्ष्य पर पूरी जो पूरा जो भारत है वो जन कल्याणकारी दिवस मनाता है। आपको बता दें कि इसी जन कल्याणकारी दिवस को लेकर बहुजन समाज पार्टी गोंदिया में हम लोग इस वक्त खड़े हैं और यहाँ पर जो आप मेरे आसपास देख रहे हैं, यहाँ पर कार्यक्रम का आयोजन होने जा रहा है और ये कार्यक्रम यहाँ पर शाम का यहाँ पर किया गया है, तैयारियां शुरू हो चुकी है और इसी को लेकर यहाँ पर हम आपको एक्सक्लूसिव तस्वीरें दिखा रहे हैं। ये कार्यक्रम की शुरुआत यहाँ पर होने वाली है। आप आज के इस जन कल्याणकारी दिवस को किस प्रकार मना रहे हैं, बहन मायावती जी इनको किस प्रकार आप अपने शब्दों के माध्यम से उन्हें बधाइयाँ दे रहे हैं, कमेंट बॉक्स में आपकी प्रतिक्रिया जरूर बताएं। अगर आप सोचिए इस देश के अंदर में बहुजन समाज के तमाम नेताओं को मान सम्मान नहीं दिया जाता, उनके समय समय पर उनका अपमान किया जाता है, बहुजन महापुरुषों का लगातार अपमान किया जाता है। लेकिन जब तक कि आप अपने नेता का मान सम्मान नहीं करेंगे तब तक कि इस देश के अंदर में जो मनुवादी, जातिवादी जो मीडिया है या फिर जो जातिवादी सोच रखने वाले लोग हैं, ये तो आपके महापुरुषों का लगातार अपमान करते जा रहे हैं। आपके नेता का मान सम्मान आपको ही करना पड़ेगा, आपको अपने बहुजन महापुरुषों का सम्मान आपको ही करना पड़ेगा। जब तक आप नहीं करेंगे तब तक आप अपने आने वाली पीढ़ी को भी एक सही विरासत नहीं दे पाएंगे, एक सही परवरिश नहीं दे पाएंगे। इसीलिए इस देश के अंदर में हमारे तमाम बहुजन नेता को संरक्षण देना, उनका एक सकारात्मक, उनकी एक, उनका सकारात्मक एक पक्ष रखना, ये भी अभी समय की मांग हो चुकी है, क्योंकि मनुवादी मीडिया, जातिवादी मीडिया और जो गोदी मीडिया है, ये लगातार बहुजन महापुरुषों को, बहुजन नेताओं को अपमानित करने का काम करता है। तो आप बहुजन समाज के एक व्यक्ति होने के नाते आपकी जिम्मेदारी बन जाती है कि अपने तमाम बहुजन महापुरुषों को, बहुजन नेताओं को लगातार मान सम्मान दे। बहुजन महापुरुष पुरुष के आंदोलन को, बहुजन महापुरुषों के आंदोलन को शब्दशः अपने संघर्ष के माध्यम से, अपने जीवन के माध्यम से जिस तरीके से बहन मायावती जी इन्होंने सफल करके दिखाया है, जो सफल करना अभी बाकी है, लेकिन जितना भी सफल हो पाया है वो भी एक बहुत बड़ा सवर्ण सुवर्ण अक्षरों में इस देश के अंदर में लिखा गया है। जब इतिहास आएगा, इतिहास में जब पूछा जाएगा कि ऐसे कौन शख्स रहे, ऐसा किसका इतिहास रहा है जिन्होंने अपने सरकार के अंदर में तमाम बहुजन महापुरुषों की विरासत को पुनर्जीवित करने का काम किया है। एक इंसान होने के बाद में इंसान होने की जिंदगी जो लोग नहीं जी पा रहे थे, उनको नहीं पता था कि हम लोग जो रोजमर्रा की जिंदगी जी रहे हैं, जो रोज कमा रहे हैं, जो खा रहे हैं, इसके बावजूद भी हम लोग भी कभी हम लोग भी कभी नेता बन सकते हैं, हम लोग भी कभी सांसद, मंत्री, आमदार, खासदार बन सकते हैं। ये तमाम चीज़ें हमारे जीवन में भी कभी न कभी हो सकती है। ऐसी सोच निर्माण करने वाले मान्यवर कांशीराम साहब और उनके परछाई की तरह हमेशा उनके साथ देने वाली बहन मायावती जी, ये तमाम जो हमारे नेता रहे, हमारे तमाम जो महापुरुष रहे, ये अगर नहीं होते तो ये बहुत ही कहना असंभव हो जाता कि आज जो बहुजन महापुरुषों की के साथ का मान मान सम्मान जो पूरा देश कर रहा है, ये होना कहीं ना कहीं असंभव होता। आज पूरा पूरा भारत जिस प्रकार जन कल्याणकारी दिवस मना रहा है, ये संभव होना संभव नहीं हो पाता। तो ये तमाम जो चीज़ें हैं ये बहुत ही महत्वपूर्ण रखती है इस देश के अंदर में हमारी बहुजन राजनीति को लेकर। आने वाले भविष्य के अंदर में किस प्रकार बहुजन राजनीति होगी, किस प्रकार मान्यवर कांशीराम साहब के साथ साथ जिस प्रकार कहते थे कि वो इक्कीसवीं सदी ये हमारी है, क्या ये सवाल पैदा हो चुका है कि इक्कीसवीं सदी बहुजनों की होगी या नहीं होगी? ये तमाम सवालों को लेकर आपकी क्या प्रतिक्रिया है और बहन मायावती जी इनके जन्म दिवस को लेकर किस प्रकार आप उनको बधाई दे रहे हैं, आपकी प्रतिक्रिया में कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। बने रहे the thing के साथ, तब तक के लिए जय भीम, जय भारत।
बहुजन विचारधारा को घर घर तक पहुंचाने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और बेल आइकन की घंटी दबाना ना भूलें।